Target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन-कौन सी सूचनाएं हैं। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट्स सबसे पहले मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले एक और सूचना उन विद्यार्थियों के लिए है जो विद्यार्थी यूपी ट्रिपल एस सी, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की आर ओ, ए आर ओ व एस सी भर्तियों की तैयारी कर रहे हैं जिसमें समान Hindi पूछी जाती है। वे सभी अभ्यर्थी चक्षु प्रकाशन की इस बेस्ट बुक को ले सकते हैं। काफ़ी अच्छी पुस्तक है ये। सभी काफ़ी किताबों की दुकानों में आपको ये पुस्तक मिल जाएगी और अगर आप लोग ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं तो उसकी भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। देखिए ये पुस्तक मेरे पास आई है और इसमें पूरा का पूरा जो ग्रामर है वो कवर किया गया है। ग्रामर के साथ साथ में इसमें Hindi भाषा का इतिहास भी दिया हुआ है और इसमें पत्र लेखन भी है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं औपचारिक पत्र, अनौपचारिक पत्र, सरकारी पत्र, अर्ध सरकारी पत्र और इसी तरीके से इसमें निबंध लेखन भी दिया हुआ है। तो आप लोग इस पुस्तक को जरूर देखें और अपने आप में ये एक संपूर्ण गाइड है। चलिए देखते हैं अब आज की सूचनाओं को। और चक्षु प्रकाशन की उस पुस्तक की जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। सबसे पहले जो सूचना है वो है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की। आज के बहुत सारे समाचार पत्रों में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की बहुत सारी सूचनाएं दी गई हैं। पहली जो सूचना है कि कट ऑफ मार्कशीट जारी न करने पर घिरा यूपीपीएससी। यूपीपीएससी तीन चार सालों से और ज़्यादा विवादों में आ गया है क्योंकि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग प्रारंभिक परीक्षा का कट ऑफ जारी नहीं करता है। इसी तरीके से प्रारंभिक परीक्षा का उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने रिवाइज आंसर की जारी करना भी बंद कर दिया था। विद्यार्थी कोर्ट चले गए थे, हलफनामा मांगा था। अभी 2019 और 2020 की जो रिवाइज आंसर की है वो जारी की गई है, लेकिन कट ऑफ अभी भी नहीं बताया गया है। उसी के बारे में यहाँ पर लिखा गया है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से पीसीएस 2019 और पीसीएस 20 की प्रारंभिक परीक्षा की उत्तर कुंजी जारी करने के बाद में अब दोनों परीक्षाओं के कट ऑफ अंक और मार्कशीट की मांग ने भी तेजी पकड़ ली है। हालांकि कट ऑफ एवं मार्कशीट जारी होने की उम्मीद कम ही है। सो अभ्यर्थी अब न्यायालय जाने की तैयारी कर रहे हैं। यूपीपीएससी की ओर से पीसीएस 2018 तक प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम जारी होने के तुरंत बाद ही कट ऑफ अंक व मार्कशीट जारी कर दी जाती थी, लेकिन आयोग ने पीसीएस 2019 और 20 की प्रारंभिक परीक्षा के कट ऑफ अंक एवं मार्कशीट जारी नहीं की है, जबकि दोनों परीक्षाओं के तहत चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति भी मिल चुकी है। इसके साथ ही आयोग ने समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी 2016 की प्रारंभिक परीक्षा के अभ्यर्थियों की अभी तक कट ऑफ यानी कि आरटीआई वगैरह से तो पता चल गया होगा, आप लोगों को भी मिल गया होगा, लेकिन अभी तक इसकी जो ऑफिशियल कट ऑफ है वो जारी नहीं की गई है वेबसाइट पर सभी अभ्यर्थियों को। अभ्यर्थी सवाल उठा रहे हैं कि आयोग ने पीसीएस 2019 और 20 की प्रारंभिक परीक्षा की उत्तर कुंजी जारी कर दी है, तो आखिरकार कट ऑफ और मार्कशीट जारी करने में क्या दिक्कत है।
अभ्यर्थियों का आरोप है कि प्रारंभिक परीक्षा के कट ऑफ अंक और मार्कशीट जारी न किए जाने का मतलब साफ है कि कहीं ना कहीं गड़बड़ी है और इसकी आड़ में अब भ्रष्टाचार को बढ़ावा मिल रहा है। सही बात है। और बहुत सारे विद्यार्थी अक्सर ये कहते मिलते रहते हैं कि इतने ही नंबर पर हमारा चयन हुआ है, जबकि बहुत सारे ऐसे भी अभ्यर्थी होते हैं जो कहते हैं कि हमारा इनसे ज़्यादा नंबर था लेकिन हमारा चयन नहीं हुआ है। तो ये कैसे क्लियर हो पाएगा? बहुत सारे प्रश्नों में बदलाव भी किया जाता है। तो आखिरकार उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को पारदर्शी तरीका अपनाना चाहिए और जो कट ऑफ है वो जारी कर देना चाहिए तुरंत परीक्षा के बाद में जैसे परिणाम जारी होता है, और विद्यार्थियों को मार्कशीट भी जारी करनी चाहिए। यहाँ पर बहुत सारे विद्यार्थी की पूरी उम्र निकल जाती है, प्रयागराज छोड़ देते हैं और उनको ये तक नहीं पता चलता कि आखिरकार मुझसे कम नंबर वाले का चयन किस प्रकार हो गया था और मेरे ज़्यादा नंबर जब हम लोगों ने मिलाया था तो मेरा चयन क्यों नहीं हो सका, क्लियर आज तक नहीं हो पाता है। तो ये देखिए लिखा, प्रारंभिक परीक्षा में, में किस कट ऑफ के आधार पर परीक्षार्थियों को मुख्य परीक्षा के लिए सफल घोषित किया गया और परीक्षा में सफल एवं असफल अभ्यर्थियों को कितने अंक मिले आज तक नहीं पता चला। तो ये मांग की गई है। अगली जो सूचना है वो भी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की भर्ती पीसीएस 2021 की है। इसके बारे में मैंने कल देर शाम को ही वीडियो बनाया था। कल लोक सेवा आयोग की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर एक नोटिस भी डाली गई है पीसीएस दो हज़ार तेईस दो हज़ार इक्कीस की मेंस के, के एग्जाम के कार्यक्रम को लेकर के, और लिखा है कि यहाँ पर 678 पदों पर होनी भर्ती, तीन जनपदों पर होगी परीक्षा, साढ़े नौ बजे से लेकर के साढ़े बारह बजे तक। और ये जो परीक्षा मुख्य परीक्षा है वो तेईस तारीख से लेकर के सत्ताईस मार्च तक चलेगी। तो ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के आप लोग वहाँ पर देख सकते हैं। इस बार बहुत जल्दी आपको उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की परीक्षा पीसीएस 2022 का NOTIFICATION देखने को मिलेगा, इसी महीने देखने को मिल जाएगा। चूँकि विज्ञापन तो बहुत जल्दी आना था, अभी तक नहीं आ पाया। उसका कारण ये था कि जो पदों का अधियाचन था वो नहीं भेजा जा रहा था विभिन्न विभागों के द्वारा। फिलहाल जो अब अधियाचन है वो आ चुके हैं और पदों की संख्या काफ़ी हो चुकी है, यानी कि ढाई सौ से तो ज़्यादा हो चुके हैं, तीन सौ से ज़्यादा भी पद हो चुके हैं। उसमें से कुछ स्पेशल पद भी हैं, लेकिन 300 के ऊपर पद हो गए हैं और इसका विज्ञापन जल्दी देखने को मिलेगा। कुछ बहुत बदलाव भी आपको नए देखने को मिल सकते हैं। विद्यार्थियों की बहुत सारी मांगें थी, यानी कि तेरह गुना की जगह अठारह गुना और भी बहुत सारी चीज़ें, तो उनमें से कुछ मांगें भी विद्यार्थियों की पूरी हो सकती हैं। ये भी चीज़ आपको देखने को मिल सकती है इसी विज्ञापन में। तो इसमें कुछ बदलाव हो रहा है और बहुत जल्दी इसका जो विज्ञापन है इसी अगले हफ्ते आपको देखने को मिल जाएगा। अगली सूचना प्राथमिक शिक्षक भर्ती की है। शिक्षक भर्ती सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी को नोटिस। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती मामले में परीक्षा नियामक प्राधिकारी सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी को अवमानना नोटिस जारी करते हुए कोर्ट के समक्ष पेश होने का आदेश दिया है। कोर्ट ने पूछा कि क्यों ना उनके खिलाफ अवमानना की कार्रवाई की जाए। यह आदेश न्यायमूर्ति सरल श्रीवास्तव ने विकास भार्गव की अवमानना याचिका पर सुनवाई करते हुए दिया है। और असल में मामला जानते हैं क्या है? मामला है जो एक सवाल गलत था उस पर नंबर देने के लिए है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि याची के अधिवक्ता रमेश कुमार तिवारी, राहुल कुमार मिश्रा की ओर से तर्क दिया गया था कि भर्ती परीक्षा में एक सवाल के गलत होने पर हाईकोर्ट ने 25 अगस्त 2021 के आदेश में एक एक अंक बढ़ाने का आदेश दिया था, लेकिन अभी तक इसको फॉलो नहीं किया गया है, इसलिए ये अवमानना होगी। अगली जो सूचना है वो है एडेड जूनियर हाई एडेड माध्यमिक विद्यालयों की, यानी कि टीजीटी और पीजीटी की। लिखा टीजीटी पीजीटी व व का समायोजन नई सरकार में उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक और प्रवक्ता संवर्ग परीक्षा 2021 में चयनित अभ्यर्थियों को समायोजन के लिए अभी तक 10 मार्च तक इंतजार करना पड़ेगा। चयन बोर्ड ने सुप्रीम कोर्ट के दबाव में तय समय 31 अक्टूबर 2021 तक यह भर्ती प्रक्रिया पूरी तो करा ली, लेकिन सभी शिक्षकों को कार्यभार अब तक ग्रहण नहीं कर सके हैं। विद्यालय आवंटन में गड़बड़ी से अभी तक करीब 800 शिक्षक नियुक्ति के लिए भटक रहे हैं। उन्हें अब नई सरकार में ही नियुक्ति मिलने के आसार हैं। अशासकीय सहायता प्राप्त एडेड माध्यमिक विद्यालयों में शिक्षकों की भर्ती के लिए टीजीटी पीजीटी भर्ती कराई गई थी और चयनित अभ्यर्थियों को विद्यालय आवंटन किया गया। तमाम चयनित अभ्यर्थी आवंटित विद्यालय में ज्वाइन करने पहुंचे तो पता चला कि वहां या तो स्थानांतरण से पद भर लिए गए थे या फिर अल्पसंख्यक या किसी अन्य वर्ग के लिए आरक्षित किए गए थे। तो जब इनका समायोजन हो जाएगा तभी आपकी जो नई भर्ती के विज्ञापन है वो जारी होगा। अभी तक इन विद्यार्थियों का समायोजन ही नहीं हो पाया है तो नई भर्ती इतनी जल्दी कहाँ आ पाएगी, इसलिए टीजीटी पीजीटी के नए विज्ञापन में अभी और भी देरी देखने को मिल सकती है। रेल भर्तियों, रेलवे की भर्तियों को लेकर के जो रेल मंत्री है अश्विनी वैष्णव, उनका भी बयान है आज के ही समाचार पत्रों में, और इन्होंने कहा है कि रेलवे भर्ती परीक्षाओं की चिंताओं का समाधान जल्द होगा और उम्मीदवारों के उठाए गए मुद्दों पर गौर कर रही है उच्चाधिकार समिति। लिखा, केंद्रीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने रेलवे एनटीपीसी परीक्षा से जुड़ी सभी चिंताओं के जल्द समाधान का आश्वासन दिया है। शुक्रवार को उन्होंने बताया कि उम्मीदवारों की तरफ से उठाए गए मुद्दों के आधार पर समाधान निकालने के लिए बनाई गई उच्चाधिकार समिति को तीन लाख अभ्यावेदन मिले हैं। समिति फिलहाल उम्मीदवारों की तरफ से उठाए गए मुद्दों पर गौर कर रही है, जिनके आधार पर एनटीपीसी के सीबीटी के पहले चरण के परिणामों और दूसरे चरण के उम्मीदवारों को शॉर्टलिस्ट करने की पद्धति की सिफारिशें देगी कि यानी उनमें विद्यार्थियों की मांग थी कि 20 गुना विद्यार्थियों का चयन किया जाए तो कुछ और विद्यार्थियों की संख्या इसमें बढ़ सकती है, रिजल्ट रिवाइज हो सकता है। और सीबीटी और ग्रुप डी में विद्यार्थियों की ये मांग थी कि एक परीक्षा कराई जाए, तो उस पर देखते हैं क्या निर्णय होता है। इन्होंने आश्वासन दिया है कि जल्दी निर्णय होगा, लेकिन विद्यार्थी लगातार कल ट्विटर पर इनको टैग करते रहे और कमेंट करते रहे कि जल्दी से जल्दी निर्णय लिया जाए। अब विद्यार्थियों को ऐसा शक है कि विधानसभा चुनाव समाप्त हो रहे हैं और ये भर्ती अब और ज़्यादा ना लटक जाए। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा, आपके काम का हो तो लाइक अवश्य कर दें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।